नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे Bihar की बेटी Bhavna Kanth के बारे में। दिल्ली में गणतंत्र दिवस की तैयारियां जोर शोर से चल रही है, क्योंकि इस बार 26 जनवरी के दिन इतिहास रचा जाएगा। दरअसल Bihar के दरभंगा की बेटी Bhavna Kant इस बार गणतंत्र दिवस की परेड में देश के सबसे तेज लड़ाकू विमान राफेल में उड़ान भरेगी। आपको बता दें कि गणतंत्र दिवस परेड में पहली बार महिला फाइटर पायलट को शामिल किया गया है और यह उपलब्धि भावना के नाम दर्ज हो रही है। जैसे ही यह खबर दरभंगा पहुंची तो भावना की दादी की आंखों में आंसू छलक आए। दादी ने कहा कि भावना खूब आगे बढ़े, देश के साथ मिथिला का भी नाम रोशन करे। सबसे पहले बात भावना के इस उपलब्धि पर उनके घर वालों ने क्या कुछ कहा। भावना की दादी को जब यह खबर मिली तो उन्होंने पुराने दिनों को याद करते हुए कहा कि वह शुरू से ही मेधावी छात्रा थी। भावना के कारनामों से सभी महिलाओं का मान बढ़ा है। जैसे इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी तो सभी महिलाओं का मान बढ़ा, उसी तरीके से भावना ने भारतीय वायुसेना की प्रथम महिला पायलट बनने से बेटियों का मान बढ़ा है। भावना की दादी कहती है कि वह छठ पर्व के उगते अर्घ के दिन भावना का जन्म हुआ था। वह उसी समय से काफ़ी चंचल थी। भावना की दादी ने बताया कि बचपन से ही जब भावना आकाश में उड़ती चिड़िया को देखती थी तो पूछती थी कि मैं अब उड़ूंगी, और आज उसका सपना साकार हुआ। जब उससे बात करती हूँ तो पूछते हैं कि क्या तुम्हें डर नहीं लगता, तो बोलती है कि अगर डरूंगा तो लड़ूंगा कैसे। Bhavna Kanth का जन्म 1 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को Bihar के Barauni में हुआ था। हालांकि भावना का पैतृक गांव Bihar के दरभंगा जिले के Ghanshyampur प्रखंड के Bauer गांव में है। भावना के पिता Indian Oil Company में engineer थे। भावना की प्रारंभिक पढ़ाई Bihar के Begusarai के Barauni Refinery Township में DAV विद्यालय में हुआ था। उसके बाद Bhavna Kant आगे की पढ़ाई के लिए Rajasthan के Kota चली गई, जहां वह engineering की तैयारी करने लगी। इसी दौरान भावना ने राष्ट्रीय रक्षा अकादमी यानी कि NDA में जाने का मन बनाया, लेकिन वह सफल नहीं हो सकी। इसके बाद उन्होंने बेंगलुरु के BMS college of engineering में medical electronic stream से अपना engineering पूरा किया। आपको बता दें कि Bhavna Kanth को 10वीं की परीक्षा में 90% से भी अधिक अंक प्राप्त हुए से इसके लिए उन्हें मेधा पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। Bhavna Kanth के बचपन के सपनों का पंख तब लगा जब उन्होंने भारतीय वायुसेना की परीक्षा दी और सफल हुई, और उसके बाद देश की पहली महिला लड़ाकू फाइटरों में से नाम उनका दर्ज हो गया। फ्लाइंग ऑफिसर Bhavna Kant ने 150 घंटे फाइटर प्लेन उड़ाने की ट्रेनिंग ली। 18 जून 2016 को Bhavna Kant और उनके दो साथी मोहन सिंह और अवनी चतुर्वेदी को भारतीय वायुसेना में पहली बार महिला युद्ध पायलटों में शामिल किया गया। आपको बता दें कि भावना ने 16 मार्च 2018 को मिग 21 को उड़ान भरा और देश की दूसरी वायुसेना में महिला पायलट बनने का इतिहास अपने नाम दर्ज करा लिया। भावना से पहले यह काम उनकी सहयोगी रही अवनी चतुर्वेदी ने मिग 21 को उड़ाकर देश की पहली महिला पायलट बनने का गौरव हासिल किया था। मिग 21 बाइसन दुनिया के सबसे तेज लैंडिंग और टेक ऑफ के लिए जाना जाता है। यह 340 किलोमीटर प्रति घंटे की अधिक रफ्तार से लैंडिंग और टेक ऑफ कर सकता है। Bihar की बेटी Bhavna Kanth इन दिनों देश की मीडिया में एक बार फिर से चर्चा के केंद्र में है और एक नया इतिहास रचने जा रही है। भावना 26 जनवरी को होने वाले गणतंत्र दिवस परेड में देश के सबसे तेज लड़ाकू विमान राफेल में उड़ान भरेगी। बता दें कि गणतंत्र दिवस परेड में पहली बार महिला फाइटर पायलट को शामिल किया गया है और यह उपलब्धि भावना के नाम दर्ज हो रही है। Bihar और Bihar से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।